Hello guys, welcome back to my channel Sangini Grow Font. इस वीडियो में मैं क्लास 10th की फिजिक्स यानी कि भौतिक विज्ञान का चैप्टर 1 पढ़ाने जा रही हूँ। हम लोगों ने पार्ट 1 लास्ट लेक्चर में पढ़ चुके हैं। अगर जिस बच्चे ने पहला लेक्चर नहीं पढ़ा है तो प्लीज़ जल्दी से पढ़ लीजिए, उसके बाद ही आप अपना ये पार्ट 2 स्टार्ट करें। पार्ट 1 में हम लोगों ने प्रकाश के बारे में पढ़ा था। अब हम लोग हमारे जो चैप्टर का नेम है पहले उसे डिस्कस करते हैं। हमारे चैप्टर का नेम है प्रकाश का परावर्तन तथा अपवर्तन। ओके, हम लोगों ने पहले में डिस्कस कर चुके हैं इस चैप्टर के बारे में। अब हम लोग नेक्स्ट टॉपिक के बारे में डिस्कस करेंगे। हाँ, एक बात मैं आपसे और भी कहना चाहूँगी, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए एंड कमेंट कर दीजिए। हमारा जो टॉपिक है, टॉपिक का नेम है प्रकाश का परावर्तन, रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट। इसमें बताया गया है कि प्रकाश का परावर्तन क्या होता है। तो अब हम लोग जानते हैं कि प्रकाश का परावर्तन क्या होता है। प्रकाश का किसी चिकने या पॉलिशदार सतह से टकराकर उसी माध्यम में लौटने की क्रिया को प्रकाश का परावर्तन यानी कि रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट कहते हैं। अब हम लोग इसे और भी अच्छे से समझते हैं कि प्रकाश का परावर्तन क्या होता है। ये देखो, ये मैंने एक फिगर ड्रॉ कर रखा है। इन वाले फिगर को नहीं देखना है आपको, ये वाले फिगर पर फोकस करना है। ओके, क्या कहा गया था? प्रकाश का किसी चिकने या पॉलिशदार सतह, यानी कि ये देखिए, हम लोगों ने ये जो हमारा ये एक सरफेस है, यानी कि एक तरह का ये हमारा शीशा, इसे हम लोगों ने खूब चिकना कर लिया, पॉलिशदार कर दिया। उसके बाद फिर प्रकाश की एक किरण आई और किरण आकर के इस पर आपतित हुई। आपतित होने के पश्चात इसका चिकने होने के, ये जो पृष्ठ था ये चिकना था, इस वजह से इसका परावर्तन हो गया। चिकने होने की वजह से इसका परावर्तन हो गया, तो यह घटना क्या कहलाया? प्रकाश का परावर्तन कहलाया। अब आप लोग ये सोचिए एक बार, जब हम लोग सुबह सुबह जूतों में पॉलिश करते हैं, क्यों करते हैं? जिससे कि हमारे जूते चमकने लगे। जूते क्यों चमकने लगते हैं पॉलिश करने के बाद? इसलिए चमकने लगते हैं कि हम लोग पॉलिश करने से वो जूते का जो सरफेस होता है, यानी कि सतह यानी पृष्ठ, उसे हम लोग चिकना पॉलिशदार कर देते हैं। और पॉलिशदार करने से प्रकाश का परावर्तन बहुत ही आसानी से हो जाता है। प्रकाश के परावर्तन बहुत आसानी से होने से जूते चमकने लगते हैं। चमकते हैं ना, चमकते हैं। इसी वजह से अब आप लोग समझ गए ना कि प्रकाश का परावर्तन क्या होता है। अगर ना समझ पा रहे हो तो एक बार फिर से अपने जूतों में पॉलिश करके एक बार देख लीजिएगा, बहुत अच्छे से आपको समझ में आ जाएगा।
क्या हुआ, एक बार फिर से आप लोग देख लीजिए। प्रकाश का किसी चिकने या पॉलिशदार सतह से टकराकर वापस उसी माध्यम में, देखो ये माध्यम एक है, ये इधर वायु था, इस साइड पर वायु था, तो इधर भी तो वायु होगा ना, इधर भी तो वायु होगा, कोई शीशे के इस पार थोड़ी चला गया प्रकाश। प्रकाश का किसी चिकने या पॉलिशदार सतह से टकरा कर वापस उसी माध्यम में लौटने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? प्रकाश का परावर्तन कहलाता है। ठीक, अच्छे से इस डेफिनेशन को याद कर लीजिएगा, समझ में आ गया होगा आप लोगों को। फिर प्रकाश का किसी चिकने या पॉलिशदार सतह से टकराकर वापस उसी माध्यम में जो लौटने की प्रक्रिया होती है वह क्या कहलाता है? प्रकाश का परावर्तन कहलाता है। और जिस तल पर यह घटना होती है, ये जो परावर्तन की जो ये घटना होती है जिस तल पर होती है उस तल को कहते हैं परावर्तक तल। क्या कहते हैं उस तल को? परावर्तन की ये जो घटना होती है जिस पर, उस तल को क्या कहते हैं? उस तल को कहते हैं परावर्तक तल। क्या कहते हैं? परावर्तक तल। जो प्रकाश की किरण आकर के हमारे परावर्तक तल पर आपतित होती है उसे कहते हैं आपतित किरण। क्या कहते हैं? जो प्रकाश की किरण हमारे परावर्तक तल पर आकर के टकराती है उसे कहते हैं आपतित किरण। और टकराने के पश्चात वापस उसी माध्यम में जो किरण लौटती है उसे कहते हैं परावर्तित किरण। क्या कहते हैं? परावर्तित किरण। और इन दो आपतित किरण और परावर्तित किरण के मध्य से ये जो डैश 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 गया इसको कहते हैं अभिलंब। ये जो पॉइंट होता है इन जिस बिंदु पर तो ये मूर्ति है इसको बोलते हैं आपतन बिंदु। क्या कहते हैं इस बिंदु को? ये वाला जो बिंदु होता है, ये वाला बिंदु, इसको क्या कहते हैं? आपतन। क्या कहते हैं? आपतन बिंदु। इसको कहते हैं आपतन बिंदु। ठीक है, और आपतन बिंदु से सीधे सीधे ये जो एक तल गया है इस तरह से, ये जो लाइन खींची हुई है उसको कहते हैं अभिलंब। क्या कहते हैं? इसको कहते हैं अभिलंब। और अभिलंब तथा आपतित किरण के मध्य बनने वाला कोण, देखो अभिलंब, ये जो अभिलंब है और आपतित किरण है, इनके मध्य बनने वाला कोण क्या कहलाता है? आपतन कोण। अभिलंब तथा आपतित किरण के मध्य बनने वाला कोण आपतन कोण कहलाता है। ठीक है, परावर्तित किरण तथा अभिलंब के मध्य बनने वाला कोण क्या कहलाता है? परावर्तन कोण कहलाता है। क्या कहलाता है? परावर्तन कोण। किनके मध्य बनता है परावर्तन कोण? परावर्तित किरण तथा अभिलंब के मध्य बनता है। ठीक है, परावर्तन कोण को कोण आर से दर्शाते हैं। आपतन कोण को किससे दर्शाते हैं? कोण आई से दर्शाते हैं। अब हम लोग आगे पढ़ते हैं कि उसमें क्या लिखा था। अभी हम लोगों ने पढ़ा था ना, दिख रहा है ना सबको? रुको, हाँ दिख रहा है। हाँ, क्या लिखा हुआ है? तथा उस तल को परावर्तक तल कहते हैं। किस तल को परावर्तक तल कहते हैं? जिस तल पर परावर्तन की घटना होती है उस तल को परावर्तक तल कहते हैं। प्रकाश के परावर्तन की मात्रा तल की प्रकृति पर निर्भर करता है। इसका मतलब क्या हुआ? तल की प्रकृति पर निर्भर कैसे करता है परावर्तन? देखो, अब आप अपनी एक बात सोचिए, जितना ज़्यादा आप अपने जूते पर पॉलिश करेंगे, मतलब पॉलिश करके खूब अच्छे से, जितना अच्छे से चिकना आप अपने जूते को कर देंगे उतना ज़्यादा चमकदार दिखेगा आपका जूता, समझे बच्चा पार्टी। और जितना कम पॉलिश करेंगे तो उतना कम दिखेगा, कम चमकेगा जूता। तो फिर इसी तरह से, यानी कि आपका जो परावर्तक तल है, परावर्तक तल जितना चिकना, जितना पॉलिशदार, जितना अच्छे से चिकना और पॉलिशदार होगा उतना अच्छे से परावर्तन होगा, उतना अच्छे से जो प्रकाश की किरण है वो उस आपतित और आपतन कोण और परावर्तन कोण ये अच्छे से बनेगा उसमें। और जितना ज़्यादा कम चिकना होगा, उसके बदले में खुरदुरा होगा, तो फिर उसमें परावर्तन कम होगा, परावर्तन की जो क्वालिटी है या मात्रा है वो कम होगी, समझे। वही बात लिखी है कि परावर्तन के प्रकाश के परावर्तन की मात्रा तल की प्रकृति पर निर्भर करता है। तल की प्रकृति का मतलब कि कितना चिकना है कि कितना खुरदुरा है, ये चीज। जब किसी चिकने पॉलिशदार पृष्ठ से परावर्तन हो रहा हो तो उसे नियमित परावर्तन कहते हैं। इसका मतलब यह होता है कि जब किसी चिकने परावर्तक तल से परावर्तन होता है, चिकना परावर्तक पृष्ठ क्या होता है? चिकना परावर्तक पृष्ठ वो होता है जब हम लोग अपने जूतों को पॉलिश कर देते हैं, फिर प्रकाश का उस पर, उस चिकने परावर्तक पृष्ठ पर परावर्तन होता है, तो उस परावर्तन को बोलते हैं नियमित परावर्तन। नियमित परावर्तन का क्या एग्जाम्पल हुआ? हम लोग जो जूतों में पॉलिश करते हैं, बस वो हो गया एग्जाम्पल। अब हमारा जो नेक्स्ट क्या है, तथा जब किसी खुरदुरे पृष्ठ जैसे दीवार आदि से परावर्तन हो तो उसे अनियमित या विस्तृत परावर्तन कहते हैं। जैसे कि हमारे घरों की दीवार होती है, जो दीवार होती है वो खुरदुरी सी होती है, तो उस पर प्रकाश का जो खुरदुरी होती है, यानी कि परावर्तक जो पृष्ठ हुआ वो भी खुरदुरा हुआ, हुआ कि नहीं हुआ?
खुरदुरा हुआ ना, फिर जो प्रकाश की किरण होगी उसका परावर्तन भी कम अच्छा होगा, और फिर कम अच्छा होगा तो फिर उसे कहेंगे कि अनियमित परावर्तन यानी विसृत परावर्तन। इसका एक और भी एग्जाम्पल हो सकता है, जैसे कि आप लोग, आपके घर में न्यूज़पेपर आता होगा तो आप लोग न्यूज़पेपर I think आप लोग पढ़ते होगे कि नहीं पढ़ते होगे? भाई सब लोग न्यूज़पेपर पढ़ा करो, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। पता है मैं ना बहुत न्यूज़पेपर, मुझे बहुत पसंद है न्यूज़पेपर पढ़ना। इससे न्यूज़ अपडेट रहती है कि नहीं रहती है? मेरी तो रहती है। और बहुत सारी चीज़ें की इन्फॉर्मेशन मिल जाती है डेली लाइफ की, और भी चीज़ें एजुकेशन से रिलेटेड नॉलेज मिल जाती है। तो फिर आप लोगों में से जो जो बच्चे न्यूज़पेपर पढ़ते हैं तो प्लीज़ मुझसे बताइएगा ज़रूर, कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। मुझे पढ़ना तो बहुत अच्छा लगता है, मैं ना बहुत बचपन से पढ़ती आ रही हूँ। I think जब मैं कक्षा 1 में थी तब से मुझे न्यूज़पेपर पढ़ने में बहुत मज़ा आती थी। और फिर अभी भी मैं हमेशा पढ़ती हूँ न्यूज़पेपर डेली। आप लोग भी अगर पढ़ते हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। अब मैं अपने टॉपिक पे आती हूँ। जो न्यूज़पेपर होता है ना, आप लोगों ने उस न्यूज़पेपर का जो पेज होता है उसे आप ध्यान से देखेंगे ना तो फिर वो बहुत ही खुरदुरा खुरदुरा होता है। खुरदुरा क्यों होता है? खुरदुरा इसलिए होता है जिससे कि उसमें से प्रकाश का जो परावर्तन है वो कम से कम हो। परावर्तन कम से कम क्यों हो? कभी आपने सोचा कि उसमें प्रकाश का जो परावर्तन है वो कम से कम क्यों? भाई न्यूज़पेपर वालों को तो सोचना चाहिए परावर्तन और अच्छे से होना चाहिए। नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए। अगर न्यूज़पेपर में अगर परावर्तन ज़्यादा होगा तो फिर हम लोग जो पढ़ेंगे वो न्यूज़पेपर सब कुछ चमकेगा, चमकेगा कि नहीं, लाइट मारेगा। इसलिए उसे थोड़ा सा उसका जो सरफेस है उसे खुरदुरा कर देते हैं, और खुरदुरा करने से प्रकाश का परावर्तन कम होता है और हम लोग आसानी से उसके जो शब्द लिखे होते हैं वो पढ़ पाते हैं, समझ में आते हैं हम लोगों को शब्द, इसलिए ठीक है। तभी हम लोगों को वो उसका जो पेज होता है, पृष्ठ यानी कि पेपर जो होता है वो खुरदरा दिया जाता है, जिसे हम लोग आसानी से पढ़ लेते हैं। और उसमें जो परावर्तन होता है उस परावर्तन को क्या कहते हैं? क्या कहते हैं? विस्तृत परावर्तन यानी अनियमित परावर्तन। ठीक है गाइस, हम लोगों ने ये टॉपिक क्लियर कर लिया कि प्रकाश का परावर्तन क्या होता है। अब हम लोग नेक्स्ट टॉपिक पे आते हैं कि परावर्तन के नियम क्या होते हैं, यानी लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन। ओके, हमारा जो नोट है, फर्स्ट पॉइंट है हमारा, देखो <coughs> I am so sorry, हमारे ये जो दो पॉइंट्स हैं इनको बहुत अच्छे से आपको अच्छे से पढ़ने हैं। दो पॉइंट्स दिखाई दे रहे हैं ना आप लोग को? दिखाई दे रहा है। आपतित किरण, परावर्तित किरण व आपतन बिंदु पर खींचा गया अभिलंब <coughs> तथा आपतन बिंदु पर खींचा गया अभिलंब तीनों एक ही तल में होते हैं।
और जो हमारा जो सेकंड पॉइंट है, आपतन कोण तथा परावर्तन कोण सदैव बराबर होते हैं। आपतन कोण को किससे प्रदर्शित करते हैं? कोण आई से। परावर्तन कोण को किससे प्रदर्शित करते हैं? कोण आर से। <coughs> तो अब हम लोग इसको समझते हैं। <coughs> उसमें हमारा जो फर्स्ट पॉइंट था उसे मैं पहले समझाती हूँ। उसमें कहा गया था कि जो आपतित किरण है और परावर्तित किरण है तथा आपतन बिंदु पर खींचा गया जो अभिलंब है, ये तीनों कौन कौन से तीनों, आपतित किरण, परावर्तित किरण तथा आपतन बिंदु पर खींचा गया अभिलंब, तीनों एक ही तल में उपस्थित होते हैं, एक ही तल में स्थित होते हैं या फिर एक ही तल में होते हैं। ये बात सही है कि एक ही तल में है ना, ये एक ही तल में है। और हमारा जो दूसरा पॉइंट था क्या था कि आपतन कोण, आपतन कोण किसे कहते हैं? अभी मैंने बताया ना कि अभिलंब और आपतित किरण के मध्य बनने वाला कोण क्या कहलाता है? आपतन कोण। आपतन कोण को किससे प्रदर्शित करते हैं? आपतन कोण को कोण आई से प्रदर्शित करते हैं। किससे? कोण आई। फिर हम लोग जानते हैं कि परावर्तित किरण और अभिलंब के मध्य बनने वाला कोण क्या कहलाता है? परावर्तन कोण। क्या कहलाता है? आपतित परावर्तित किरण तथा अभिलंब के मध्य बनने वाला कोण परावर्तन कोण कहलाता है। इसे कोण आर से प्रदर्शित करते हैं ना। तो जो आपतन कोण होता है वह परावर्तन कोण के बराबर होता है। देखिए जितना आपतन कोण है उतना ही परावर्तन कोण है कि नहीं, है ना। यानी कि आपतन कोण परावर्तन कोण के बराबर होता है, यानी कोण आई कोण आर के बराबर होगा, होगा ना। बस इतना ही, ये दो पॉइंट्स थे। आपको इस पॉइंट को बहुत ही अच्छे से याद करना है, बहुत अच्छे से समझना है। एग्जाम में जब भी आपको इन दो पॉइंट्स के बारे में जरूर पूछा जाता है कि परावर्तन के नियम बताइए, परावर्तन के लॉ रूल, इस तरह से पूछा जाता है। तो फिर आप लोग इन दो पॉइंट्स को लिखिएगा और इस फिगर को ज़रूर बनाइएगा, बहुत अच्छे आपको इससे मार्क्स मिलेंगे। ओके, हाँ, मैं आपसे एक बात और कहना चाहूँगी। दिख रहा है ना आप लोग को? हाँ दिख रहा है। प्लीज़ जल्दी से इसकी स्क्रीनशॉट ले लीजिए। 1 2 3। I hope आप लोगों ने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा, ठीक है। आप और आप लोग लिख भी लीजिएगा।
बच्चों मेरी तबीयत ख़राब है इसलिए मैं थोड़ी सी खांस रही हूँ, तो प्लीज़ बुरा मत मानिएगा, मैं आपको डिस्टर्ब कर रही हूँ, I am so sorry. और तो और इसकी भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ये फिगर आपके एग्जाम में बहुत ज़्यादा काम आएगा, ठीक है। 1 2 3, I hope आप लोगों ने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। अब हम लोग पढ़ते हैं हमारा जो ये वाला टॉपिक है, ये हमारा नोट, ये भी एक पॉइंट है हमारा। जब कोई किरण पृष्ठ पर अभिलंबवत आपतित होती है तो I equal 0 का मतलब है आपतन जो कोण होता है वो 0 तथा R equal 0 इसका मतलब है कि जो परावर्तन कोण है अर्थात किरण परावर्तित होकर उसी मार्ग से वापस हो जाती है जिस पथ से वह आ रही है। इसका मतलब यह है कि देखिए अब ये वाला फिगर आप देखिए, ध्यान से देखिए, ये हमारा एक परावर्तक तल है। अभी मैंने बताया था ना आपको परावर्तक तल, ठीक। अब इस पर से आप देखिए जो आपतित किरण है वो सीधे अभिलंबवत आई। अभिलंबवत का मतलब क्या होता है? अभिलंबवत का मतलब होता है कि आपके परावर्तक तल से 90 डिग्री का कोण बनाते हुए आई। 90 डिग्री का, देखिए ध्यान से देखिए, रुकिए, दिख रहा है ना? हाँ, आपतित किरण जब आपके परावर्तक तल पर आपतित होती है तो 90 डिग्री का कोण बनाते हुए आपतित अगर होती है तो फिर उसके बाद वह परावर्तक तल से टकराने के पश्चात जब वापस उसी माध्यम में वापस उसी मार्ग से लौट जाती। वापस उसी मार्ग का मतलब है वह जिस मार्ग से आई थी वह उसी मार्ग से वापस चली गई ना। देखो ये एरो समझ में आ रहा है, ये एरो यह बता रहा है कि यह परावर्तित किरण है, वापस उसी मार्ग से वापस चली गई ना। और ये वाला एरो यह बता रहा है कि यह आपतित किरण है। पहले यह किरण आई, आने के पश्चात यहाँ से टकराई ना, टकराने के पश्चात फिर वापस उसी मार्ग से उसी रास्ते से जा रही ना, उसी रास्ते से जा रही जहाँ से आई थी वैसे ही जा रही ना। बस ऐसा ही होता है जब भी आपकी किरण जब जब 90 डिग्री का कोण बनाते हुए आती है तो हमेशा उसी मार्ग से लौट जाती है। तो हमेशा ये इसकी एक प्रॉपर्टी है, इस प्रॉपर्टी को आपको बहुत अच्छे से याद रखना है कि जो आपतित किरण होती है अगर आपके परावर्तक तल पर अभिलंबवत आपतित होती है, अभिलंबवत आपतित होने से अगर आपकी आपतित किरण अभिलंबवत आपतित होती है तो जो उसकी परावर्तित किरण होती है वो हमेशा उसी मार्ग से वापस लौट जाती है। और आपतित किरण तथा अभिलंब के मध्य जो बनने वाला आपतन कोण होता है वह भी जीरो होता है, जीरो होता है ना, क्योंकि भाई यहीं से तो आपतन कोण भी बनता है। आपतन कोण और अब आप आपतित किरण के मध्य कोई यहाँ से कोण दिख रहा है? कोई नहीं दिख रहा है। यहाँ से तो भाई दिख रहा था ना, यहाँ तो कोई नहीं है, इसका मतलब यहाँ जीरो है। आपका आपतन कोण क्या है? जीरो है ना। और जब आपतन कोण जीरो है तो परावर्तन कोण क्या होगा? परावर्तन कोण भी जीरो है। अब हम लोग नेक्स्ट पॉइंट समझेंगे। परावर्तित किरण उसी माध्यम से होकर वापस जाती है, अतः इसकी चाल व तरंगदैर्ध्य नहीं बदलती है। इसका मतलब यह है कि जब भी आपकी इस तरह से, जब आपकी के प्रकाश का परावर्तन अगर इस तरह से होता है तो इसमें उतना तो प्रकाश की किरण की ना तो प्रकाश की किरण की चाल बदलती है और ना ही तरंगदैर्ध्य बदलती है। ये जो आपतित किरण आपकी आई, ना उसकी चाल बदली ना ही उसकी तरंगदैर्ध्य बदली। जबकि इस तरह से अगर प्रकाश का परावर्तन होता है तो इसमें जरूर थोड़ा तो जरूर चाल और तरंगदैर्ध्य में थोड़ा बहुत तो डिफरेंस आता ही है, थोड़ा बहुत तो बदलाव आता ही है। इस तरह के परावर्तन में जरूर बदलाव आता है, लेकिन इस तरह के परावर्तन में नहीं आता है। ये किस तरह का परावर्तन है? ये इस तरह का है। 90 डिग्री पर परावर्तन हुआ ना, आपतित किरण अभिलंबित परावर्तक तल पर पड़ी थी और इसमें ऐसा नहीं हुआ था, अभिलंबित थोड़ी थी, इस पर तो कोई कोण बनाया था ना, आपतित किरण ने परावर्तक तक पृष्ठ से कोई कोण बनाया था ना। बस यही चीज मैं बताना चाहती थी। हम लोगों ने ये वाला पॉइंट क्लियर कर लिया। ओके, अब हम लोग आते हैं सेकंड पॉइंट में, समतल दर्पण द्वारा प्रतिबिंब का बनना। अब हम लोग जानेंगे कि समतल दर्पण क्या होता है, इसके द्वारा जो प्रतिबिंब बनता है वह कैसे बनता है। ठीक है, formation of image by plane mirror. हमारा जो फर्स्ट पॉइंट है, समतल दर्पण द्वारा प्रतिबिंब का बनना सदैव आभासी, सीधा तथा दर्पण के लंबवत ठीक पीछे उतनी ही दूरी पर बनता है जितनी दूरी पर वस्तु दर्पण के सामने रखी हुई है। इसका मतलब यह है कि देखिए, ये है आपका, दिख रहा है ना आप लोगों को? हाँ दिख रहा है। ये आपका एक समतल दर्पण, ये समतल दर्पण वही वाला समतल दर्पण है जो आप लोग घर पर देखते हो, शीशा आपका, वही वाला है। इसमें ये बताया गया कि इस पर हमेशा आभासी प्रतिबिंब बनता है। आभासी का मतलब होता है हमेशा शीशे के अंदर आपकी प्रतिबिंब दिखाई देगा। आप लोग शीशा देखते हो तो आपको शीशे के अंदर ही तो आपका चेहरा दिखता है, कोई बगल में थोड़ी दिखता है, अंदर ही तो दिखता है ना, बस वही चीज़। और तो और यह भी बताया गया कि जितनी दूरी पर आप खड़े हो उतनी ही दूरी पर आपका प्रतिबिंब भी दिखाई देगा। जितना आकार आपका है, अगर आप जितने बड़े आप इसमें दिख रहे हो उतने ही प्रतिबिंब का भी आकार दिखेगा। ये जो आपकी दर्पण से जितनी दूरी आपकी है, अगर आप अपने शीशे से 1 सेंटीमीटर की दूरी पर खड़े हो तो फिर आपका जो प्रतिबिंब है वह भी 1 सेंटीमीटर दूर बनता है, दूर बनता है ना। ये सब चीज़ आप अपने घर पे शीशे पर देख सकते हो। ये सब कुछ आपको उसमें सब कुछ दिखता है उसमें कि जितना बड़ा आपका चेहरा होता है उतना ही बड़ा तो दिखता है। कोई कभी मोटा दिखता है चेहरा नहीं दिखता, कभी बड़ा कभी छोटा ऐसा थोड़ी दिखता है। जैसा आपका चेहरा होता है वैसे ही तो दिखता है, बस वैसे ही दिखता है। जितनी दूरी पर आप शीशे से खड़े होते हो उतनी दूरी पर आपका प्रतिबिंब भी शीशे में दिखता है। जितना और अंदर दिखता है, आभासी प्रतिबिंब दिखता है ना। बस यही पॉइंट आपको समझाना चाहती थी मैं। अब आता है हमारा सेकंड पॉइंट। यदि हम वस्तु को दर्पण से दूर हटाएं, जाहिर सी बात है अगर आप हम अपने शीशे के सामने आप खड़े हो जाओ, उसके बाद आप अपने हाथ को दूर हटाओ तो फिर आपका जो अंदर जो प्रतिबिंब बनता है वो भी आपसे दूर जाएगा। और दर्पण के पास लाएं, यानी कि अगर आप अपना हाथ शीशे के पास लेकर जाओगे तो फिर आपका जो प्रतिबिंब है वह भी शीशे के पास आएगा। आएगा कि नहीं आएगा? आप लोग एक बार ट्राई करके जरूर देखिएगा, उसमें पक्का ऐसा ही होता है। प्रतिबिंब भी उतनी ही दूर दर्पण से हट जाएगा या दर्पण के पास आ जाएगा। इसमें लिखा है ना, यदि हम किसी वेग से दर्पण की ओर या दर्पण से दूर दौड़ें तो हमें अपना स्वयं का प्रतिबिंब दोगुना वेग से अपनी ही ओर आता या अपने से दूर जाता दिखाई देगा। एक बात और, अगर आप अपने शीशे के सामने तेजी से दौड़ कर आएंगे तो फिर आपका जो अंदर प्रतिबिंब बनेगा वह आपसे दोगुना, जैसे कि आप 1 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से आ रहे हैं तो आपका जो प्रतिबिंब होता है वह 2 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से आपको दिखेगा कि वो हमसे दोगुने वेग से दौड़ के आ रहा है। अरे वाह, उसके अंदर ये प्रॉपर्टी होती है। तो फिर आपको ये प्रॉपर्टीज याद रखनी है कि समतल दर्पण में जो प्रतिबिंब होता है वह आभासी बनता है। आप जितनी दूरी पर आपकी दर्पण से आपकी जितनी दूरी है उतनी दूरी पर आपका प्रतिबिंब भी बनता है, उतनी ही दूरी पर आपका प्रतिबिंब भी बनता है। जो प्रतिबिंब होता है वो दर्पण के अंदर बनता है। जितना आकार आपका आपकी वस्तु का होता है उतना ही आकार आपके प्रतिबिंब का भी होता है। अगर आप अपनी वस्तु को दर्पण के पास या दूर ले जाएंगे तो फिर आपका प्रतिबिंब भी दर्पण के पास या दूर जाता है। अगर आप अपनी वस्तु को किसी ही स्पीड से दौड़ते हुए या फिर दर्पण से दूर जाते हुए या फिर दर्पण के पास लाते हुए, इस तरह से आप करते हैं, किसी स्पीड से दौड़ते हैं, आप अपनी दौड़ते हैं, तो भी आपका जो प्रतिबिंब है वह भी आपकी दोगुने स्पीड से, यानी कि अगर आप 1 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से आप अपने दर्पण की ओर, यानी कि आप अपने शीशे या मिरर की तरफ 1 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से दौड़ते हुए आ रहे हो, फिर आपका जो प्रतिबिंब है यानी कि इमेज है आपकी, वो 2 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से आपकी तरफ दौड़ते हुए आती है। ये इसकी प्रॉपर्टी है। अच्छे से आप लोग लर्न कर लीजिएगा, समझ लीजिए। अगर ना समझ में आए तो प्लीज़ एक बार वीडियो को पीछे करके फिर से देख लीजिए, आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। अब हमारा जो, हाँ, हमारे सेकंड ये दो पॉइंट्स कंप्लीट हो गए थे। अब हम लोग ये वाला पॉइंट समझेंगे। समतल दर्पण द्वारा बने प्रतिबिंब का आकार, क्या लिखा है? समतल दर्पण द्वारा बने प्रतिबिंब का आकार वस्तु के आकार के बराबर होता है। वही तो बात लिखा है, जो समतल दर्पण में जो इमेज बनती है उतना ही इमेज बनती है, उसकी जो आकार होता है, अगर वो 1 सेंटीमीटर, अगर आपकी वस्तु का आकार 1 सेंटीमीटर है, ठीक है, आपने अपनी 1 सेंटीमीटर की वस्तु को दर्पण के सामने रखा तो फिर दर्पण के अंदर जो प्रतिबिंब बनेगा वो भी 1 सेंटीमीटर का ही बनता है, 2 सेंटीमीटर का नहीं हो जाता है। होता है क्या, अगर आप अपना हाथ इतना बड़ा आप दिखाते हैं वो, तो फिर इसका मतलब थोड़ी कि आपका जो हाथ है वो खूब बड़ा सा बन जाएगा, ऐसा थोड़ी होता है। या फिर आपका हाथ बहुत छोटू सा बन जाएगा, ऐसा नहीं होता है। जितना बड़ा आपका हाथ है उतना ही बड़ा तो बनेगा। देखो मेरा हाथ इतना ही बड़ा है ना, ऐसे ही आपके मिरर में भी ऐसे आपको दिखेगा। आप लोग ट्राई करिएगा, आपको वैसा ही दिखेगा। और अब आप लोग फटाक से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। दिख रहा है ना सबको? हाँ दिख रहा है। जल्दी से सब बच्चे स्क्रीनशॉट ले लो। 1 2 3। I hope आप लोगों ने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। और सब लोग अपनी कॉपी में लिखना। मैं बहुत मेहनत से आप लोगों के लिए हैंड रिटन नोट्स तैयार करती हूँ, तो प्लीज़ आप लोग लिख लीजिएगा, आपके एग्ज़ाम टाइम पे बहुत काम आएंगे। ठीक है गाइस।
अब हम लोग आते हैं अपने लास्ट पॉइंट पे। लिखा है समतल दर्पण से सदैव आभासी प्रतिबिंब बनता है। अभी हम लोगों ने जाना ना कि आभासी प्रतिबिंब बनता है हमेशा, यानी कि दर्पण के अंदर बनता है ना, और सीधा भी बनता है। व्यक्ति का पूरा प्रतिबिंब देखने के लिए समतल दर्पण की न्यूनतम लंबाई दर्पण की न्यूनतम लंबाई व्यक्ति की ऊंचाई की आधी होनी चाहिए। इसका मतलब यह होता है कि आपको अगर अपने शरीर का, अगर आपकी जो लंबाई, अगर आपको अपनी पूरा इमेज देखनी है कि भाई आज हमें अपने शरीर की पूरी फुल बॉडी लेंथ देखनी है, तो फिर आपको कैसे देखोगे? आपको तो देखनी है पूरी, लेकिन आपको ये पता नहीं कि हमें अब कितने हाइट का दर्पण चाहिए यानी मिरर चाहिए, तो फिर आप क्या करोगे? जैसे कि आपकी 6 फीट लंबाई है, ठीक है, तो आपको 3 फीट का मिरर लाना होगा। कितने फीट का लाना होगा? 3 फीट का। ओके, यानी कि आप अपनी लंबाई का हमेशा आधा, हमेशा कितना आधा, हमेशा आप अपनी लंबाई का 2 से भाग कर देना। जितनी भी आपकी लंबाई हो हमेशा 2 से भाग कर देना। हमेशा अपनी लंबाई का आधा, आधी, हमेशा आधा लाएंगे ना मिरर, आधा उसका आधी ऊंचाई का, तो ये हमेशा आपको पूरी लेंथ का, पूरी लेंथ आपकी बॉडी की पूरी लेंथ दिखेगी और आसानी से आप अपनी बॉडी पूरी देख सकते हैं। ये होता है इसके अंदर प्रॉपर्टी होती है समतल दर्पण की कि आप अपनी लंबाई, व्यक्ति की ऊंचाई की आधी होनी चाहिए। जो समतल दर्पण की जो लंबाई होती है वो व्यक्ति की ऊंचाई की आधी होनी चाहिए, जितनी भी है। अगर आपकी 6 फीट है तो आपको 3 फीट का समतल दर्पण चाहिए। अगर आपकी 8 फीट है तो फिर आपको 4 फीट का समतल दर्पण चाहिए। अगर आपके 10 फीट है तो आपको 5 फीट चाहिए। ऐसे इतना थोड़ी होगी, है ना। अब हम लोग ये पॉइंट समझ लिया। अब हम लोग ये भी जानेंगे कि समतल दर्पण की जो फोकस दूरी होती है वो अनंत होती है। इस पॉइंट के बारे में मैं आपको और नेक्स्ट टॉपिक में बताऊंगी, नेक्स्ट क्या आगे बताऊंगी, बहुत ही डिटेल में बताऊंगी, अभी नहीं बता सकती क्योंकि अभी थोड़ा और भी चीज़ें बतानी पड़ेगी आपको, इसलिए तो अभी आप लोग जान लीजिए कि समतल दर्पण की जो फोकस दूरी होती है वो अनंत होती है, इन्फिनाइटी होती है। ओके गाइस, आज के लिए इतना ही। इसके आगे की जो भी टॉपिक्स हैं वो आपको नेक्स्ट लेक्चर में मिलेंगे, यानी कि पार्ट 3 में मिलेगा, ठीक है। हाँ, इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए। 1 2 3। I hope आप लोगों ने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा।
सब लोग लिख लीजिएगा, ठीक है, अपने नोट्स में सब लोग लिख लीजिएगा। और सारे टॉपिक्स मैं आपको बहुत ही डिटेल में इसी तरह से पढ़ाऊंगी। रोज़ रोज़ आपको हैंड रिटन नोट्स भी प्रोवाइड कराऊंगी, आप लोग लिखते भी रहिएगा अपने हैंड रिटन नोट्स। हाँ, आपको पता है एक्सपेरिमेंट भी करवाऊंगी मैं, जल्दी ही थोड़ी बहुत व्यवस्था कर रही हूँ और जल्दी आपको ये सब भी प्रोवाइड कराऊंगी, बस आप लोग बने रहिएगा। हाँ, आप लोगों ने वो तो देखा ही होगा, मैंने शॉर्ट्स में कुछ आर्ट भी प्रोवाइड करवाई हैं। हाँ, आप लोगों को आर्ट के टीचर्स आप से भी मिलवा दूँगी कि जल्दी ही। वो थोड़ा सा बस एक नमूना था मेरी आर्ट के टीचर का, आप लोगों के लिए गाइडेंस के लिए 9th 10th की। ओके गाइस, उसमें अगर आपको 9th 10th की जो आर्ट होती है उसके बारे में थोड़ा बहुत गाइडेंस चाहिए या फिर आर्ट कैसे बनाते हैं, ये सब चीज़ें आपको मेरे चैनल पर सिखाया जाएगा, ठीक है। तो आप लोग प्लीज़ देखिएगा, उनके वीडियोस भी देखिएगा, जो शॉर्ट्स पड़े हैं वो शॉर्ट्स भी देखिएगा, प्लीज़ उनको लाइक भी करिएगा, सब्सक्राइब, शेयर, कमेंट, ओके। और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट, और thank you so much मेरी वीडियो को देखने के लिए। Thank you so much, bye bye.